Hey guys, welcome to all. तो फ्रेंड, जैसा कि आप सब जानते हैं कि यूपी ट्रिपल एस सी का एग्जाम आने वाला है, तो अगर आपने अभी तक यूपी ट्रिपल एस सी exam की तैयारी नहीं शुरू की है तो यकीन मानिए ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। यहाँ पे आपको सभी टॉपिक के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो टू द पॉइंट करवाए जाएंगे। तो आज के इस वीडियो हम सिन्धु घाटी सभ्यता के टॉप थर्टी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मत मिस करिएगा। इन वीडियोज़ की हेल्प से आप बहुत ही कम टाइम में बहुत ही अच्छा स्कोर कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, हड़प्पा स्थल निम्नलिखित में से किस सभ्यता से संबंधित है? आपको बताना है जो हड़प्पा स्थल है ये इनमें से किस सभ्यता से संबंधित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सिन्धु घाटी सभ्यता। जो हड़प्पा स्थल है ये सिन्धु घाटी सभ्यता से संबंधित है। अब आपको पता होना चाहिए जो सिन्धु घाटी की सभ्यता है इसे हड़प्पा सभ्यता के नाम से क्यों जाना जाता है, क्योंकि सिन्धु घाटी सभ्यता का जो खोजा गया पहला स्थल था वो हड़प्पा था, इसलिए सिन्धु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए जो हड़प्पा स्थल है इसका उत्खनन किसने करवाया था? तो हड़प्पा स्थल का जो उत्खनन है वो दयाराम साहनी ने करवाया था। दयाराम साहनी ने हड़प्पा स्थल का उत्खनन करवाया था। कब करवाया था? तो उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में करवाया था। और जो हड़प्पा स्थल था ये सिन्धु घाटी सभ्यता का खोजा गया पहला स्थल था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन कर लीजिएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए कि सिन्धु घाटी सभ्यता का टाइम पीरियड क्या है। तो सिन्धु घाटी सभ्यता का जो टाइम पीरियड है ये अलग अलग इतिहासकारों ने अलग अलग बताया है, लेकिन सी फोर्टीन यानी कि कार्बन काल निर्धारण विधि के द्वारा सिन्धु घाटी सभ्यता का जो टाइम पीरियड है वो तेईस सौ पचास ईसा पूर्व से लेकर सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व अनुमान लगाया गया है। ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता निम्नलिखित में से किस युग में पड़ता है? आपको बताना है जो सिंधु घाटी की सभ्यता है ये इनमें से किस युग में पड़ता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, आद्य ऐतिहासिक युग में। जो सिंधु घाटी की सभ्यता है ये आद्य ऐतिहासिक काल में पड़ता है। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि हमारे पूरे इतिहास को तीन भागों में बांटा गया है, प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल। प्रागैतिहासिक काल यानी कि प्री हिस्टोरिक एज। आपको पता होना चाहिए कि प्रागैतिहासिक काल क्या है, आद्य ऐतिहासिक काल क्या है और ऐतिहासिक काल क्या है। तो प्रागैतिहासिक काल इतिहास का वो कालखंड है जहाँ से कोई भी लिखित साक्ष्य नहीं मिले हैं, यहाँ से केवल और केवल पुरातात्विक साक्ष्य मिले हैं। एग्जाम्पल मैं आपको बताऊं तो पाषाण काल और जो ताम्र पाषाण काल है ये प्रागैतिहासिक काल में पड़ता है, क्योंकि पाषाण काल और ताम्र पाषाण काल का जो इतिहास है इसे पुरातात्विक साक्ष्यों के आधार पर लिखा गया है। यहाँ से जो पुरातात्विक साक्ष्य मिले हैं उन्हीं के आधार पर यह अनुमान लगाया गया है कि उस समय का जो मानव था वो क्या करता था, क्या खाता था, उसका रहन सहन कैसा था। तो ये सब पुरातात्विक साक्ष्यों के आधार पर ही अनुमान लगाया गया है।
उसके बाद है अर्ध ऐतिहासिक काल यानी कि प्रोटो हिस्टोरिक एज। तो अर्ध ऐतिहासिक काल इतिहास का वो कालखंड है जहाँ से पुरातात्विक साक्ष्य मिले हैं और लिखित साक्ष्य मिले हैं, लेकिन यहाँ से जो लिखित साक्ष्य मिले हैं वो इतिहासकारों के द्वारा अभी तक पढ़े नहीं जा सके हैं। एग्जाम्पल मैं आपको बताऊँ तो जो सिंधु घाटी की सभ्यता है ये आपका अर्ध ऐतिहासिक काल में पड़ता है, क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता से पुरातात्विक साक्ष्य मिले हैं और लिखित साक्ष्य मिले हैं, लेकिन यहाँ से जो लिखित साक्ष्य मिले हैं अभी तक उसे किसी भी इतिहासकार के द्वारा नहीं पढ़ा जा सका है, क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग थे वो अपने भाव को चित्रात्मक लिपि के द्वारा लिखते थे, जिसे भाव चित्रात्मक लिपि कहा जाता है, जिसे अभी तक किसी भी इतिहासकार के द्वारा नहीं पढ़ा जा सका है। और ऐतिहासिक काल यानी कि हिस्टोरिक एज, तो ऐतिहासिक काल इतिहास का वो कालखंड है जहाँ से पुरातात्विक साक्ष्य मिले हैं और लिखित साक्ष्य मिले हैं, और यहाँ से जो लिखित साक्ष्य मिले हैं उसे इतिहासकारों के द्वारा पढ़ा भी जा सका है। एग्जाम्पल मैं आपको बताऊँ तो वैदिक सभ्यता के बाद का जो पूरा इतिहास है, जैसे कि बौद्ध धर्म, जैन धर्म, महाजनपद काल, अशोक के शिलालेख, तो ये सब आपका ऐतिहासिक काल में पड़ता है। तो आई होप आपको पता लग गया होगा कि प्रागैतिहासिक काल क्या है, अर्ध ऐतिहासिक काल क्या है और ऐतिहासिक काल क्या है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी की सभ्यता गैर आर्य क्यों थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वह एक नगरीय सभ्यता थी। जो सिंधु घाटी की सभ्यता थी ये एक नगरीय सभ्यता थी, जबकि जो आर्य सभ्यता थी ये एक ग्रामीण सभ्यता थी। जो पहली बार नगरों का उदय है ये सिंधु घाटी सभ्यता में ही हुआ था, इसलिए सिंधु घाटी की सभ्यता को प्रथम नगरीकरण सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि प्रथम नगरीकरण सभ्यता के नाम से किस सभ्यता को जाना जाता है, तो सिंधु घाटी की सभ्यता को ही प्रथम नगरीकरण सभ्यता के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक जुते हुए खेत की खोज कहाँ पे की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कालीबंगन से। एक जुते हुए खेत की जो खोज है ये कालीबंगन से की गई थी। अब यहाँ पे कालीबंगन स्थल का नाम आया तो आपको मालूम होना चाहिए कि कालीबंगन स्थल ये कहाँ पे है। तो कालीबंगन ये जो स्थल है ये राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में है। ये कहाँ पे है? तो ये राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए कि कालीबंगन स्थल ये किस नदी के तट पर स्थित है। तो कालीबंगन ये जो स्थल है ये घग्गर नदी के तट पर स्थित है। किस नदी के तट पर स्थित है ये? तो ये घग्गर नदी के तट पर स्थित है। एक बार फिर से रिपीट कर रही हूँ, कालीबंगन जो स्थल है ये राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में है। किस नदी के तट पर है? तो घग्गर नदी के तट पर है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए कि कालीबंगन का उत्खनन किसने करवाया था। तो कालीबंगन स्थल का जो उत्खनन है ये बीबी लाल और बी के थापर ने करवाया था। बीबी लाल और बी के थापर ने कालीबंगन स्थल का उत्खनन करवाया था। कब करवाया था ये भी आपको मालूम होना चाहिए, तो 1953 में करवाया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी संस्कृति वैदिक सभ्यता से भिन्न क्यों थी? आपको बताना है कि जो सिंधु घाटी की संस्कृति थी ये वैदिक सभ्यता से अलग क्यों थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इसके पास लोहे और रक्षा शस्त्रों के ज्ञान का अभाव था। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि सिंधु घाटी की जो सभ्यता थी, इसकी जो संस्कृति थी ये वैदिक सभ्यता की संस्कृति से बहुत सी बातों से भिन्न थी। पहली बात तो यही, जो सिंधु घाटी की सभ्यता थी एक नगरीय सभ्यता थी, जबकि जो वैदिक सभ्यता थी ये एक ग्रामीण सभ्यता थी। और दूसरी बात, जो सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि थी वो भाव चित्रात्मक लिपि थी, यानी कि जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे ये अपने भाव को चित्र के द्वारा लिखते थे, जिसे भाव चित्रात्मक लिपि कहते हैं। और वैदिक सभ्यता की जो भाषा थी वो संस्कृति थी। और तीसरी बात ये, जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे इन्हें लोहे का बिल्कुल भी ज्ञान नहीं था, जबकि जो वैदिक सभ्यता के लोग थे इन्हें लोहे का ज्ञान था। तो ये कुछ बातें थी जो कि सिंधु घाटी की संस्कृति और वैदिक सभ्यता की संस्कृति से अलग थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा संस्कृति की जानकारी का प्रमुख स्रोत क्या है? आपको बताना है कि हड़प्पा सभ्यता की जानकारी का प्रमुख स्रोत क्या है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि सिंधु घाटी सभ्यता से हमें पुरातात्विक साक्ष्य मिले हैं और लिखित साक्ष्य मिले हैं, लेकिन यहाँ से जो लिखित साक्ष्य मिले हैं उसे अभी तक किसी भी इतिहासकार के द्वारा नहीं पढ़ा जा सका है। तो इसकी जानकारी का प्रमुख स्रोत क्या हुए? पुरातात्विक साक्ष्य हुए। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पुरातात्विक खुदाई। यहाँ पे खुदाई करने के बाद जो पुरातात्विक साक्ष्य मिले हैं यही तो सिंधु घाटी सभ्यता की जानकारी का प्रमुख स्रोत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पशुओं में से किस एक का हड़प्पा संस्कृति में पाई मोहरों और टेराकोटा कलाकृतियों में अंकन नहीं हुआ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, गाय। जो हड़प्पा सभ्यता से मोहरें और टेराकोटा की कलाकृतियां पाई गई हैं उनमें गाय का अंकन नहीं हुआ है। बाकी जो हाथी है, गैंडा है, बाघ है, इन सभी जानवरों का अंकन हड़प्पा सभ्यता से जो मोहरें और टेराकोटा की कलाकृतियां पाई गई हैं उन पर हुआ है। अब आपको पता होना चाहिए कि हड़प्पा सभ्यता से जो मोहरें और टेराकोटा की कलाकृतियाँ पाई गई हैं इनमें किन किन जानवरों का अंकन नहीं हुआ है। पहला तो है गाय और दूसरा है ऊँट और तीसरा है घोड़ा। इन तीन जानवरों का जो अंकन है ये हड़प्पा सभ्यता की मोहरों और टेराकोटा की कलाकृतियों पर नहीं हुआ है। यहाँ पे टेराकोटा शब्द का नाम आया तो आपको मालूम होना चाहिए कि टेराकोटा किसे कहते हैं। तो आग में पकी हुई मिट्टी को टेराकोटा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग हुआ था? आपको बताना है कि हड़प्पा स्थल से जो मिट्टी के बर्तन प्राप्त हुए हैं उन पर सामान्यतः किस रंग का प्रयोग हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, लाल रंग का। हड़प्पा स्थल से जो मिट्टी के बर्तन प्राप्त हुए हैं उन पर सामान्यतः लाल रंग का प्रयोग किया जाता था। ये आप इमेज में देख पा रहे होंगे, ये जो मिट्टी के बर्तन हैं ये हड़प्पा स्थल से प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही है? यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे एक तरफ प्राचीन स्थलों के नाम दिए गए हैं और एक तरफ वहाँ से जो खोज की गई है उनके नाम दिए गए हैं। तो आपको इनमें से सही आंसर चूज करना है। क्या लोथल से जुते हुए खेत की खोज की गई है? क्या कालीबंगा से गोदीवाड़ा की खोज की गई है? क्या धोलावीरा से विशाल स्नानागार पाया गया है? क्या बनावली से पकी मिट्टी का बना हुआ हल्का खिलौना पाया गया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, यस, बनावली से पकी हुई मिट्टी का बना हुआ हल्का खिलौना पाया गया है। अब बनावली स्थल का नाम आया तो आपको पता होना चाहिए कि बनावली स्थल ये कहाँ पे है, तो ये हरियाणा के हिसार जिले में है। ये कहाँ पे है? तो ये हरियाणा के हिसार जिले में है। किस नदी के तट पर ये स्थित है? तो ये सरस्वती नदी के तट पर स्थित है। किस नदी के तट पर ये स्थित है? तो ये सरस्वती नदी के तट पर स्थित है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए कि बनावली स्थल का उत्खनन किसने करवाया था? तो बनावली स्थल का जो उत्खनन है ये रविंद्र सिंह बिष्ट ने करवाया था। रविंद्र सिंह बिष्ट ने बनावली स्थल का उत्खनन करवाया था। कब करवाया था? तो 1974 में करवाया था। एक बार फिर से रिपीट कर रही हूँ, बनावली जो स्थल है ये हरियाणा के हिसार जिले में है और किस नदी के तट पर है? तो ये सरस्वती नदी के तट पर स्थित है और इसका उत्खनन रविंद्र सिंह बिष्ट ने करवाया था। कब करवाया था? तो 1974 में करवाया था। ठीक है, अब यहाँ पे तीन ऑप्शन गलत दिए गए हैं तो आपको पता होना चाहिए कि लोथल से किस चीज़ की खोज की गई है, कालीबंगा से किस चीज़ के साक्ष्य मिले हैं, धोलावीरा से क्या पाया गया है, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो देखिए लोथल से गोदीवाड़ा यानी कि बंदरगाह के जो साक्ष्य हैं ये लोथल से प्राप्त हुए हैं और कालीबंगा से जूते हुए खेत के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं और धोलावीरा से क्या प्राप्त हुआ है? तो धोलावीरा से जलकुंड के साक्ष्य मिले हैं। जलकुंड के जो साक्ष्य हैं ये धोलावीरा से पाए गए हैं। और जो विशाल स्नानागार है ये कहाँ से पाया गया है? तो मोहनजोदड़ो से विशाल स्नानागार पाया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है कि विशाल स्नानागार ये कहाँ से पाया गया है? तो विशाल स्नानागार जो है ये मोहनजोदड़ो से पाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता का महान स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुआ है? बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है और अभी आपको पीछे इसका आंसर बताया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मोहनजोदड़ो से। मोहनजोदड़ो से विशाल स्नानागार प्राप्त हुआ है। यहाँ पे मोहनजोदड़ो स्थल का नाम आया है तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि मोहनजोदड़ो ये स्थल कहाँ पे है। तो मोहनजोदड़ो जो स्थल है ये पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में है। किस जिले में है? तो ये लरकाना जिले में है। एक बार फिर से रिपीट कर रही हूँ, मोहनजोदड़ो जो स्थल है ये पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में लरकाना जिले में है और किस नदी के तट पर ये स्थित है? तो ये सिंधु नदी के तट पर स्थित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड, मैं जो भी बात आपको बता रही हूँ उसे जरूर नोट डाउन कर लीजिएगा क्योंकि यहाँ से बहुत से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए कि मोहनजोदड़ो स्थल का उत्खनन किसने करवाया था? तो राखल दास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो स्थल का उत्खनन करवाया था। कब करवाया था ये भी आपको पता होना चाहिए, तो 1922 ईस्वी में करवाया था। ठीक है, और जो मोहनजोदड़ो स्थल था ये सिंधु घाटी सभ्यता का खोजा गया दूसरा स्थल था और सिंधु घाटी सभ्यता का खोजा गया पहला स्थल कौन सा था? तो वो हड़प्पा था। तो इतनी इंपॉर्टेंट बातें थी इस क्वेश्चन के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही है? इनमें से आपको सही आंसर चूज करना है। यहाँ पे कुछ प्राचीन स्थलों के नाम दिए गए हैं और यहाँ पे कुछ नदियों के नाम दिए गए हैं। तो आपको बताना है कि जो हड़प्पा स्थल है क्या ये भोगवा नदी के तट पर स्थित है, क्या कालीबंगा जो स्थल है ये घग्गर नदी के तट पर स्थित है, क्या लोथल जो स्थल है ये रावी नदी के तट पर स्थित है, क्या रोपड़ जो स्थल है ये गोदावरी नदी के तट पर स्थित है। तो इसमें से आपको सही आंसर चूज करना था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कालीबंगा। जो कालीबंगा स्थल है ये घग्गर नदी के तट पर स्थित है और ये कहाँ पे है? तो ये राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में है, ठीक है। और कालीबंगा का उत्खनन किसने करवाया था? तो बीबी लाल और बी के थापर ने कालीबंगा स्थल का उत्खनन करवाया था। कब करवाया था? तो 1953 में करवाया था, ठीक है। अब यहाँ पे तीन ऑप्शन गलत दिए गए हैं, तो आपको ये भी मालूम होना चाहिए ये जो स्थल है ये किस नदी के तट पर स्थित है। तो सबसे पहले है हड़प्पा स्थल। हड़प्पा स्थल ये किस नदी के तट पर स्थित है? तो ये रावी नदी के तट पर स्थित है और ये कहाँ पे है ये भी आपको मालूम होना चाहिए। तो हड़प्पा जो स्थल है ये पाकिस्तान के मोंटगोमरी जिले में है, ठीक है। उसके बाद है लोथल। लोथल स्थल ये कहाँ पे है? तो लोथल स्थल जो है ये गुजरात के अहमदाबाद जिले में है। किस नदी के तट पर है ये? तो ये भोगवा नदी के तट पर स्थित है। और रोपड़ ये स्थल कहाँ है? तो ये हमारे भारत के पंजाब राज्य में है। किस नदी के तट पर ये स्थित है? तो ये सतलुज नदी के तट पर स्थित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता के बारे में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? आपको बताना है कि इनमें से कौन सी बात सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में सही नहीं है। तो पहला ऑप्शन है कि नगरों में नालियों की सुदृढ़ व्यवस्था थी, ये बात सत्य है क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता में जो नालियाँ थी ये पक्की ईंटों की बनी हुई थी। और नेक्स्ट ऑप्शन है कि व्यापार और वाणिज्य उन्नत दशा में था, ये भी बात सही है क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता से बंदरगाह के साक्ष्य मिले हैं जिससे ये पता चलता है कि जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे ये नेशनल और इंटरनेशनल दोनों व्यापार करते थे। और तीसरा ऑप्शन है कि मातृ देवी की उपासना की जाती थी, तो ये भी बात सही है, जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे ये मातृ देवी की पूजा करते थे। ऑप्शन डी है कि लोग लोहे से परिचित थे, ये बात गलत है। तो सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग थे ये लोहे से परिचित नहीं थे, जबकि जो वैदिक सभ्यता के लोग थे ये लोहे से परिचित थे। तो यहाँ पे आपको बताना था कि सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में कौन सी बात सही नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे पश्चिमी बिंदु कौन सा है? आपको बताना है कि सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे पश्चिमी बिंदु कौन सा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सुतकांगे डोर। सिंधु घाटी सभ्यता का जो सबसे पश्चिमी बिंदु है वो सुतकांगे डोर है। अब आपको पता होना चाहिए कि सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे उत्तरी बिंदु कौन सा है, सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे दक्षिणी बिंदु कौन सा है और सबसे पूर्वी बिंदु कौन सा है। देखिए सिंधु घाटी सभ्यता का जो सबसे उत्तरी बिंदु है वो है मांडा। सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे उत्तरी बिंदु मांडा है। ये कहाँ पे है? तो ये जम्मू कश्मीर में है। किस नदी के तट पर ये स्थित है? तो ये चिनाब नदी के तट पर स्थित है।
और सिंधु घाटी सभ्यता का जो सबसे दक्षिणी बिंदु है वो है दैमाबाद। ये कहाँ पे है? तो ये महाराष्ट्र में है। महाराष्ट्र में ये कहाँ पे है? तो अहमदनगर जिले में है। और किस नदी के तट पर ये स्थित है? तो ये प्रवरा नदी के तट पर स्थित है। और सिंधु घाटी सभ्यता का जो सबसे पश्चिमी बिंदु है वो है सुतकांगे डोर। ये कहाँ पे है? तो ये पाकिस्तान के बलूचिस्तान में है। कहाँ पे है ये? तो ये पाकिस्तान के बलूचिस्तान में है। किस नदी के तट पर ये स्थित है ये भी आपको मालूम होना चाहिए। तो ये दाश्क नदी के तट पर स्थित है। और सिंधु घाटी सभ्यता का जो सबसे पूर्वी बिंदु है वो है आलमगीरपुर। ठीक है, ये कहाँ पे है? तो ये उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में है। किस नदी के तट पर ये स्थित है? तो ये हिंडन नदी के तट पर स्थित है। एक बार फिर से रिपीट कर रही हूँ, नोट डाउन करिएगा। सिंधु घाटी सभ्यता का जो सबसे उत्तरी बिंदु है वो है मांडा, जो कि जम्मू कश्मीर में है। और ये कहाँ पे है? तो ये चिनाब नदी के तट पर स्थित है। और सिंधु घाटी सभ्यता के जो सबसे दक्षिणी बिंदु है वो है दैमाबाद। ये कहाँ पे है? तो ये महाराष्ट्र के अहमदनगर जिले में है। किस नदी के तट पर ये स्थित है? तो ये प्रवरा नदी के तट पर स्थित है। और सिंधु घाटी सभ्यता का जो सबसे पश्चिमी बिंदु है वो है सुतकांगे डोल। ये कहाँ पे है? तो ये पाकिस्तान के बलूचिस्तान में है। और किस नदी के तट पर ये स्थित है? तो ये दाश्क नदी के तट पर स्थित है। और सिंधु घाटी सभ्यता का जो सबसे पूर्वी बिंदु है वो है आलमगीरपुर। ये कहाँ पे है? तो ये उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में है। और किस नदी के तट पर ये स्थित है? तो हिंडन नदी के तट पर ये स्थित है। तो इतनी इंपॉर्टेंट बातें थी इस क्वेश्चन के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से किसका सुमेल नहीं है? आपको बताना कि इनमें से कौन सा सही आंसर नहीं है। क्या आलमगीरपुर जो है ये उत्तर प्रदेश में है? क्या जो लोथल है ये गुजरात में है? क्या कालीबंगा ये हरियाणा में है? क्या रोपड़ जो है ये पंजाब में है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जो कालीबंगा है ये हरियाणा में नहीं है। कालीबंगा ये कहाँ है? तो ये राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में है। कालीबंगा स्थल ये किस नदी के तट पर स्थित है? तो ये घग्गर नदी के तट पर स्थित है। ठीक है, और जो आलमगीरपुर है ये उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में है। किस नदी के तट पर ये स्थित है? तो आलमगीरपुर जो है ये हिंडन नदी के तट पर स्थित है। उसके बाद है लोथल। लोथल ये कहाँ है? तो ये गुजरात के अहमदाबाद जिले में है। किस नदी के तट पर है ये? तो ये भोगवा नदी के तट पर स्थित है। उसके बाद है रोपड़, ये कहाँ पे है? तो ये पंजाब में है। किस नदी के तट पर ये स्थित है? तो ये सतलुज नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चन्हुदड़ो के उत्खनन का निर्देशन किसने किया था? यहाँ पे आपको बताना है कि चन्हुदड़ो के उत्खनन का निर्देशन किसने किया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जे एच मैके ने। ये जो आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं ना, ये है जे एच मैके। इन्होंने ही चन्हुदड़ो स्थल के उत्खनन का निर्देशन किया था। अब यहाँ पे चन्हुदड़ो का नाम आया तो आपको मालूम होना चाहिए कि चन्हुदड़ो जो स्थल है ये कहाँ पे है। तो चन्हुदड़ो जो स्थल है ये पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है और किस नदी के तट पर ये स्थित है ये भी आपको मालूम होना चाहिए। तो ये सिंधु नदी के तट पर स्थित है। किस नदी के तट पर ये स्थित है? तो ये सिंधु नदी के तट पर स्थित है। और अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि चन्हुदड़ो का उत्खनन किसने करवाया था, तो चन्हुदड़ो का जो उत्खनन है वो एन जी मजूमदार ने करवाया था। एन जी मजूमदार ने चन्हुदड़ो स्थल का उत्खनन करवाया था। कब करवाया था? तो नाइनटीन वन में करवाया था, लेकिन चन्हुदड़ो के उत्खनन का जो निर्देशन है वो जे एच मैके ने किया था। एक तो आपने कंफ्यूज नहीं होना है। इसके उत्खनन का निर्देशन जे एच मैके ने किया था, लेकिन इसका जो उत्खनन है वो एन जी मजूमदार ने करवाया था। कब करवाया था? तो 1931 में करवाया था। और ये कहाँ पे है? तो ये पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है। और किस नदी के तट पर है ये? तो ये सिंधु नदी के तट पर स्थित है। तो इतनी इंपॉर्टेंट बातें थी इस क्वेश्चन के बारे में। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थान अब पाकिस्तान में है? आपको बताना कि इनमें से वह कौन सा स्थान है जो कि अब पाकिस्तान में है। तो चलिए देख लेते हैं। तो पहला ऑप्शन है कालीबंगा। कालीबंगा ये कहाँ है? तो ये राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में है। दूसरा ऑप्शन है हड़प्पा, ये कहाँ है? तो ये पाकिस्तान के मोंटगोमरी जिले में है। किस नदी के तट पर ये स्थित है? तो ये रावी नदी के तट पर स्थित है। और लोथल ये कहाँ है? तो ये गुजरात के अहमदाबाद जिले में है। किस नदी के तट पर ये स्थित है? तो ये भोगवा नदी के तट पर स्थित है। उसके बाद है धोलावीरा। धोलावीरा ये कहाँ है? तो ये भी गुजरात में ही है। तो यहाँ पे आपको बताना था कि कौन सा स्थान अब पाकिस्तान में है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जो हड़प्पा स्थल है यह पाकिस्तान में है। पाकिस्तान में कहाँ है? तो पाकिस्तान के मोंटगोमरी जिले में है। किस जिले में है ये? तो पाकिस्तान के मोंटगोमरी जिले में है। और किस नदी के तट पर ये स्थित है? तो रावी नदी के तट पर ये स्थित है। और जो हड़प्पा स्थल है ये सिंधु घाटी सभ्यता का खोजा गया पहला स्थल था, इसलिए सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता के नाम से जाना जाता है। अब आपको पता होना चाहिए कि हड़प्पा स्थल से क्या पाया गया है। तो आप ये इमेज में देख पा रहे होंगे, ये जो कांसे की बैलगाड़ी है ये हड़प्पा स्थल से पाई गई है। ठीक है, अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि कांसे की बैलगाड़ी ये कहाँ से प्राप्त हुई है, तो ये हड़प्पा स्थल से पाई गई है। और हड़प्पा स्थल का उत्खनन किसने करवाया था? तो दयाराम साहनी ने हड़प्पा स्थल का उत्खनन करवाया था। कब करवाया था? तो 1921 में करवाया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा का बंदरगाह है? आपको बताना है कि इनमें से वह कौन सा स्थल है जहाँ से बंदरगाह के साक्ष्य मिले हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लोथल। लोथल से बंदरगाह यानी कि गोदीवाड़ा के साक्ष्य मिले हैं। यहाँ पे लोथल शब्द का नाम आया तो आपको मालूम होना चाहिए कि जो लोथल स्थल है ये कहाँ पे है, तो ये गुजरात के अहमदाबाद जिले में है। किस नदी के तट पर ये स्थित है? तो ये भोगवा नदी के तट पर स्थित है। और अगला प्रश्न आपको मालूम होना चाहिए कि लोथल स्थल का उत्खनन किसने करवाया था? तो लोथल का जो उत्खनन है वो रंगनाथ राव ने करवाया था। रंगनाथ राव ने लोथल स्थल का उत्खनन करवाया था। कब करवाया था? तो 1954 में करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा की पुरातात्विक खुदाई का निर्देशन किसने किया था? यहाँ पे आपको बताना है कि मोहनजोदड़ो और हड़प्पा स्थल की पुरातात्विक खुदाई का निर्देशन किसने किया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, sir John Marshall ने। ये जो आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं ना, ये है सर जॉन मार्शल। इन्होंने ही मोहनजोदड़ो और हड़प्पा स्थल की खुदाई का निर्देशन किया था। देखिए 1902 ईस्वी में सर जॉन मार्शल को भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का डायरेक्टर जनरल यानी कि महानिर्देशक बनाया गया था। किसके द्वारा बनाया गया था? तो लॉर्ड कर्जन के द्वारा बनाया गया था। और इन्हीं के निर्देशन में 1921 ईस्वी में दयाराम साहनी के द्वारा हड़प्पा स्थल का उत्खनन करवाया गया था और 1922 ईस्वी में राखलदास बनर्जी के द्वारा मोहनजोदड़ो स्थल का उत्खनन करवाया गया था।
तो अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि सर जॉन मार्शल को भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का डायरेक्टर जनरल कब बनाया गया था, तो 1902 ईस्वी में बनाया गया था। किसके द्वारा बनाया गया था? तो लॉर्ड कर्जन के द्वारा बनाया गया था। लॉर्ड कर्जन ये कौन थे? तो ये उस समय हमारे भारत के वायसराय थे। और यहाँ पे आपको भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के बारे में मालूम होना चाहिए कि इसकी स्थापना कब की गई थी। तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की जो स्थापना है यह अठारह सौ इकसठ ईस्वी में की गई थी। तो इतनी इंपॉर्टेंट बातें थी इस क्वेश्चन के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी की सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? तो आपको बताना है जो सिंधु घाटी की सभ्यता थी ये इनमें से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी। तो फ्रेंड मैं आपको बता दूं, जब सिंधु घाटी की सभ्यता चल रही थी तो इसके पैरेलल में मेसोपोटामिया की सभ्यता चल रही थी, मिस्र की सभ्यता चल रही थी और चीन की सभ्यता चल रही थी। तो यहाँ पे आपको बताना था कि जो सिंधु घाटी की सभ्यता है किसके समकालीन नहीं थी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ग्रीक की सभ्यता। जो सिंधु घाटी की सभ्यता थी ये ग्रीक की सभ्यता के समकालीन नहीं थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा वासियों ने सबसे पहले किसकी खेती की थी? आपको बताना है जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे इन्होंने सबसे पहले किसकी खेती की थी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कपास की। जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे इन्होंने सबसे पहले कपास की खेती की थी। अब आपको पता होना चाहिए कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों की मुख्य फसल कौन-कौन सी थी, तो गेहूं और जौ। गेहूं और जौ सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों की मुख्य फसल थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों की मुख्य फसल कौन सी थी, तो वो थी गेहूं और जौ। और इन्होंने सबसे पहले किसकी खेती की थी ये पूछा जाए तो इन्होंने सबसे पहले कपास की खेती की थी। अगला क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो का स्थानीय नाम क्या है? आपको बताना है जो मोहनजोदड़ो स्थल है इसे और किस नाम से जाना जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मृतकों का टीला। मोहनजोदड़ो स्थल को मृतकों का टीला के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रंगपुर जहां हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी वह कहाँ है? आपको बताना है जो रंगपुर स्थल है वह कहाँ पे है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सौराष्ट्र में। जो रंगपुर स्थल है ये सौराष्ट्र में है। यहाँ पे रंगपुर स्थल का नाम आया तो सबसे पहला क्वेश्चन तो आपको यही पता होना चाहिए कि रंगपुर स्थल का उत्खनन किसने करवाया था। तो रंगपुर स्थल का जो उत्खनन है ये रंगनाथ राव ने करवाया था। रंगनाथ राव ने रंगपुर स्थल का उत्खनन करवाया था। और जो रंगनाथ राव थे और इन्होंने किस स्थल का उत्खनन करवाया था, तो इन्होंने लोथल स्थल का भी उत्खनन करवाया था। और रंगनाथ राव ने रंगपुर स्थल का उत्खनन कब करवाया था ये भी आपको मालूम होना चाहिए। तो इन्होंने 1953 और 1956 ईस्वी के बीच में रंगपुर स्थल का उत्खनन करवाया था। और ये कहाँ पे है ये भी आपको पता होना चाहिए। तो ये गुजरात के सौराष्ट्र में है। और ये किस नदी के तट पर ये स्थित है ये भी आपको मालूम होना चाहिए। तो रंगपुर जो स्थल है ये मादर नदी के तट पर स्थित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक बार फिर से रिपीट कर रही हूँ। रंगपुर जो स्थल है ये गुजरात के सौराष्ट्र में स्थित है और किस नदी के तट पर ये स्थित है, तो ये मादर नदी के तट पर स्थित है। इसका उत्खनन किसने करवाया था, तो रंगनाथ राव ने इसका उत्खनन करवाया था। कब करवाया था, तो 1953 और 1956 ईस्वी के बीच में करवाया था। तो इतनी इंपॉर्टेंट बातें थी इस क्वेश्चन के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सिंधुकालीन स्थल से एक ईंट पर बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पंजों के निशान मिले हैं? तो आपको बताना है कि वह कौन सा स्थल है जहाँ पे एक ईंट पर बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पंजे के निशान मिले हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो स्थल से ही एक ईंट पर बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पंजे के निशान मिले हैं। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, नोट डाउन कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, मोहनजोदड़ो से प्राप्त पशुपति शिव या आद्य शिव मोहर में किन किन जानवरों का अंकन हुआ है? आपको बताना है कि जो मोहनजोदड़ो स्थल से पशुपति शिव की मोहर पाई गई है उन पे किन किन जानवरों का अंकन हुआ है। तो आप इमेज में देख पा रहे होंगे, ये है पशुपति शिव की मोहर। पशुपति शिव के आप देख पा रहे होंगे बाईं तरफ भैंसा और गैंडा है और इसके दाईं तरफ हाथी और चीता है। तो पशुपति शिव के दाईं और बाईं तरफ चार जानवरों का अंकन हुआ है। कौन कौन से? गैंडा, भैंसा, हाथी और चीता। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किन किन जानवरों का अंकन हुआ है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, गैंडा और भैंसा। इसके बाईं तरफ गैंडा और भैंसा है और इसके दाईं तरफ हाथी और चीता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। अगला प्रश्न है, सिन्धु घाटी सभ्यता में सबसे महत्वपूर्ण पशु कौन सा था? आपको बताना है कि सिन्धु घाटी सभ्यता में सबसे महत्वपूर्ण पशु किसे माना गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, एक सींग वाला गैंडा। सिन्धु घाटी सभ्यता में जो सबसे महत्वपूर्ण पशु था वो एक सींग वाला गैंडा था। अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि सिन्धु घाटी सभ्यता का दूसरा सबसे महत्वपूर्ण पशु कौन सा था, तो दूसरा सबसे महत्वपूर्ण पशु कुबड़ वाला सांड था। सिन्धु घाटी सभ्यता का जो सबसे महत्वपूर्ण पशु था वो एक सींग वाला गैंडा था और दूसरा सबसे महत्वपूर्ण पशु पूछा जाए तो वो है कुबड़ वाला सांड। जो इन दोनों जानवरों की मोहर है ये सिन्धु घाटी सभ्यता से ही प्राप्त हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस हड़प्पाकालीन स्थल से नृत्य मुद्रा वाली स्त्री की कांस्य की मूर्ति प्राप्त हुई है? तो नृत्य मुद्रा वाली स्त्री की कांस्य मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है ये आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मोहनजोदड़ो से। मोहनजोदड़ो से ही नृत्य मुद्रा वाली स्त्री की कांस्य की मूर्ति प्राप्त हुई है। तो एक बार फिर से हम रिपीट कर लेते हैं कि मोहनजोदड़ो से क्या-क्या प्राप्त हुआ है। तो मोहनजोदड़ो से एक ईंट पर बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पंजे के निशान मिले हैं और मोहनजोदड़ो से ही नृत्य मुद्रा वाली स्त्री की कांस्य की मूर्ति मिली है और मोहनजोदड़ो स्थल से ही पशुपति शिव या फिर कह सकते हैं आद्य शिव की मोहर भी प्राप्त हुई है। अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा का उत्खनन करने वाला वह प्रथम पुरातत्वविद जो इसके महत्व को नहीं समझ पाया था वह कौन था, ये आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ए कनिंघम। इनका पूरा नाम है अलेक्जेंडर कनिंघम। ये जो आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं ना, ये है अलेक्जेंडर कनिंघम। अलेक्जेंडर कनिंघम हड़प्पा का उत्खनन करने वाले वह पहले पुरातत्वविद थे जो कि इसके महत्व को नहीं समझ पाए थे। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि 1853 ईस्वी में अलेक्जेंडर कनिंघम ने हड़प्पा सभ्यता के स्थलों का निरीक्षण किया था, लेकिन कहा जाता है कि ये हड़प्पा सभ्यता के महत्व को नहीं समझ पाए थे। यहाँ पे अलेक्जेंडर कनिंघम का नाम आया तो आपको इनके बारे में एक इंपॉर्टेंट बात ये मालूम होनी चाहिए कि इन्होंने अठारह सौ इकसठ ईस्वी में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना की थी।
और यहाँ पे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का नाम आया है तो आपको मालूम होना चाहिए कि इसका मुख्यालय कहाँ है, तो इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। और इसके वर्तमान में डायरेक्टर जनरल कौन है, यानी कि इसके वर्तमान में महानिर्देशक कौन है, तो वी विद्यावती। वी विद्यावती वर्तमान में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की महानिर्देशक हैं, यानी कि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की महानिर्देशक हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा हड़प्पन पुरास्थल कौन सा है? आपको बताना है कि भारत में सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल कौन सा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, राखीगढ़ी। भारत में सिंधु घाटी सभ्यता का जो सबसे बड़ा स्थल है वो है राखीगढ़ी। यहाँ पे राखीगढ़ी स्थल का नाम आया तो आपको मालूम होना चाहिए कि राखीगढ़ी स्थल ये कहाँ है, तो ये हरियाणा के हिसार जिले में है। किस नदी के तट पर ये स्थित है, तो ये घग्गर नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए कि राखीगढ़ी स्थल का उत्खनन किसने करवाया था, तो राखीगढ़ का उत्खनन जो है वो सूरज भान ने करवाया था। कब करवाया था ये भी आपको मालूम होना चाहिए, तो 1969 में करवाया था। एक बार फिर से रिपीट कर रही हूँ, जो राखीगढ़ी स्थल है ये भारत में सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल है, ये हरियाणा के हिसार जिले में है। और किस नदी के तट पर ये स्थित है, तो ये घग्गर नदी के तट पर स्थित है। और इसका उत्खनन सूरज भान ने करवाया था। कब करवाया था, तो 1969 में करवाया था। अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि भारत में सिंधु घाटी सभ्यता का दूसरा सबसे बड़ा स्थल कौन सा है, तो वह है धोलावीरा। धोलावीरा भारत में सिंधु घाटी सभ्यता का दूसरा सबसे बड़ा स्थल है। अगर आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछा जाए कि सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल कौन सा है, चाहे वो भारत में हो, चाहे पाकिस्तान में, चाहे अफगानिस्तान में, कहीं भी हो, ये आपको बताना है कि सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल कौन सा है। तो सिंधु घाटी सभ्यता का जो सबसे बड़ा स्थल है वो है मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो स्थल सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल है। और दूसरा सबसे बड़ा स्थल पूछा जाए कौन सा है, तो वो है राखीगढ़ी स्थल। ठीक है, पूरी सिंधु घाटी सभ्यता जो कि पाकिस्तान में फैली हुई है और जो भारत में फैली हुई है, इन सभी को मिलाकर सिंधु घाटी सभ्यता का जो सबसे बड़ा स्थल है वो है मोहनजोदड़ो। और सिंधु घाटी सभ्यता का जो दूसरा सबसे बड़ा स्थल है वो है राखीगढ़ी। लेकिन भारत में सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल पूछा जाए तो वह है राखीगढ़ी, और भारत में सिंधु घाटी सभ्यता का दूसरा सबसे बड़ा स्थल पूछा जाए तो वह है धोलावीरा। तो इतनी इंपॉर्टेंट बात थी इस क्वेश्चन के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पन पुरास्थल सुरकोतदा का उत्खनन किसने करवाया था? आपको बताना जो सुरकोतदा स्थल है इसका उत्खनन किसने करवाया था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जगपति जोशी। सुरकोतदा स्थल का उत्खनन जगपति जोशी ने करवाया था। यहाँ पे सुरकोतदा स्थल का नाम आया तो आपको मालूम होना चाहिए कि ये कहाँ पे है, तो ये गुजरात के कच्छ जिले में है। ये कहाँ पे है, तो ये गुजरात के कच्छ जिले में है। किस नदी के तट पर ये स्थित है, तो ये सरस्वती नदी के तट पर स्थित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इतनी इंपॉर्टेंट बात थी इस क्वेश्चन के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आपका लास्ट क्वेश्चन है, हड़प्पन पुरास्थल धोलावीरा का उत्खनन किसने करवाया था? आपको बताना है कि जो धोलावीरा स्थल है इसका उत्खनन किसने करवाया था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, रविंदर सिंह बिष्ट।
रविंद्र सिंह बिष्ट ने धोलावीरा स्थल का उत्खनन करवाया था। कब करवाया था ये भी आपको मालूम होना चाहिए, तो 1985 में करवाया था, ठीक है। और धोलावीरा स्थल ये कहाँ पे है? तो ये गुजरात के कच्छ जिले में है। कहाँ पे है ये? तो ये गुजरात के कच्छ जिले में है। और किस नदी के तट पर ये स्थित है? तो ये मनहर और मानसार नदी के तट पर स्थित है। किन नदियों के तट पर ये स्थित है? तो ये मनहर और मानसार नदी के तट पर स्थित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगता है तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। अगर आपके कोई भी फ्रेंड्स UPSSSC exam की तैयारी कर रही हैं तो ये वीडियो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। तो हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए नमस्कार।